Hello everyone, so very good evening to all of you. Praveen Chaudhary यानी कि आपके पीसी बाबा का आप सभी लोगों को वापस से तहे दिल से नमस्कार। तो जैसे कि आप सभी लोगों को पता है कि पिछले कुछ दिनों से सीएस के जितने भी स्टूडेंट्स हैं पैन इंडिया और जितने भी फैकल्टीज हैं, सारे के सारे लोग ICSI के सामने अपना एक पॉइंट जो है वो यहाँ पे रख रहे थे कि सर जून 2023 के अंदर जो पेपर चेकिंग हमारी हुई है वो सही तरीके से नहीं हुई एंड कुछ Reforms वगैरह जो है वो लाने की रिक्वायरमेंट है। और हम सभी लोगों ने मास मेलिंग जो है वो किया ICSI को, और बहुत सारे लोगों ने अपने अपने पॉइंट जो है जिनके साथ में भी डिस्कशन अपन कर सकते थे वो पॉइंट अपन ने वहां पे रखे। सोचा कि एक अच्छा सा रिप्लाई जो है वो ICSI का आएगा। Here we got the reply. Reply जो है वो देखने के बाद में मैं आपको बता नहीं सकता कि कितना ज्यादा दुख, डिसहर्टनिंग जो है ये फील यहां पे हुआ है कि मैं कैसे अपने बच्चों को क्या जवाब दूं, किस तरीके से मैं बोलूं ये चीज के बारे में कि भैया ICSI का कहना है कि जो भी हुआ है इसमें ICSI की कहीं पे भी कोई गलती नहीं है, जो भी गलती है वो स्टूडेंट की गलती है। आपने up to the mark answer जो है वो अपना नहीं लिखा है, आपने सही तरीके से अपनी पढ़ाई जो है वो नहीं करी है, कंसेप्चुअल आंसर जो आपको लिखना चाहिए था वो आपने नहीं लिखा है, और आपको ये चीजों को क्या करना पड़ेगा, इंप्रूव जो है वो करना पड़ेगा। आज इस वीडियो के माध्यम से हम ICSI को वापस से पूछने वाले हैं, एक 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 चीज के बारे में पूछने वाले हैं कि क्या हमारी गलती ये वाली है या फिर ये वाली है या फिर ये वाली है। और रिक्वेस्ट करूंगा आप लोगों से कि आखिरी मोमेंट तक आप इस वीडियो को देखिएगा और मुझे बताइएगा कि क्या जो पॉइंट मैं यहां पे बोल रहा हूं क्या वो पॉइंट सही है और या फिर नहीं है, क्या वो हमारी गलतियां हैं और या फिर वो हमारी गलतियां नहीं है, क्या उसके लिए ICSI जवाबदेही है और या सही में ICSI जो है वो ये बोल के पल्ला झाड़ सकता है अपना कि इसके लिए हम रिस्पॉन्सिबल नहीं है, हमने फीस ले लिया है, अब आप जानो, आपका काम जाने, it's your responsibility to do the study, कहां से कैसे बस आप जानो, किस्मत के बेसिस पर आप अपनी पढ़ाई जो है वो कर लो। हाथ जोड़ के ICSI से और रिप्रेजेंटेटिव से मैं माफी मांगना चाहूंगा अगर कहीं पे भी कुछ चीजें जो है वो निकल जाती हैं मुंह से या ऐसा कुछ हो जाता है, but please try to understand sir कि यहां पे जस्ट ऐसे ही कोई वीडियो जो है वो नहीं बनाया जा रहा है। बच्चे सही में परेशान हैं और एक बच्चा नहीं, दो बच्चा नहीं, दस बच्चे नहीं, लगभग अगर मैं बात करूंगा तो दस हजार या उससे भी ज्यादा बच्चे होंगे जो परेशान हैं, जिनके साथ में चीजें गलत हुई हैं सर। और प्रूफ के साथ में हम इस चीज को आपके सामने रिप्रेजेंट करने की कोशिश भी कर रहे हैं, आपको दिखा भी रहे कि दिस इज द प्रूफ, इसमें ये गलतियां यहां पे हुई है, फिर भी ICSI कह रहे हैं कि नहीं हमारी कोई मिस्टेक नहीं है सर। तो आप हमें प्लीज हमारी मिस्टेक जो है वो बता दीजिए, और अगर आप नहीं बता पा रहे हैं रिक्वेस्ट है सारे के सारे स्टूडेंट से, रिक्वेस्ट है सारी की सारी फैकल्टीज से कि इस बार हम लोग यहाँ पे रुकने वाले नहीं हैं। अगर ICSI हमें नहीं बता पा रहा है कि जो चीजों का सवाल हम पूछ रहे हैं उसमें हमारी क्या गलती है, तो सर हम आपके दरवाजे पे आ रहे हैं नवरात्रि के बाद में। जैसे ही नवरात्रि दशहरा खत्म होगा हम आपके दरवाजे पे वहाँ के, वहाँ पे आके खड़े हो जाएँगे और जब तक हमें इस बात का जवाब नहीं मिलता है कि आखिर हमारी क्या गलती है, हम वहाँ से नहीं हिलने वाले। महीनों भी अगर वहाँ पे बैठना पड़ेगा हम वहाँ जाके बैठेंगे, इस बात का वादा है सर हमारा आपसे। देखिए रिप्लाई यहाँ पे क्या आया है, थ्रू द मेल बच्चों को यहाँ पे जो रिप्लाई आया है वो क्या आया है। ICSI का कहना है कि हम यहाँ पे जब भी पेपर इवैल्यूएशन का प्रोसेस करने का काम करते हैं तो फेयर बेसिस पे किया जाता है, रिलेवेंसी देखी जाती है, कंसेप्चुअल क्लैरिटी देखी जाती है, स्टूडेंट का जो भी आंसर आपका होगा उसमें जो इंटेंट है क्वेश्चन का वो देखा जाता है, सब चीजों को कंसिडर किया जाता है, वो सब चीजों के बारे में जो इवैल्यूएटर आपके हैं उनको बोले बताया जाता है अकॉर्डिंगली, और फिर उसके बाद में जो आपके पेपर है वो चेक किए जाते हैं। एंड, एंड यहाँ पे यह भी कहा गया कि इट इज पॉसिबल कि हो सकता है कि कोई ऐसा क्वेश्चन होगा जिसके अंदर एक से ज्यादा आंसर जो है वो आपके बन रहे होंगे, तो दोनों ही जो ऑल्टरनेटिव आंसर आपके वहाँ पे रहेंगे वो बोले आपके सही आंसर जो है वो हो सकते हैं। फिर इसके बाद में ये वाला जो पैराग्राफ है ये सुनने के बाद में, देखने के बाद तो मैंने कहा कि हे भगवान, इससे अच्छा तो अगर मैं यूपीएससी का एग्जाम दे लेता तो अच्छा हो जाता। ICSI strongly recommend that the student while preparing for the examination should study the bare acts, the bare acts, delegated legislation, study material, student company secretary general, chartered secretary general, recent landmark judgment, etc. यहाँ पे भी पेट नहीं भरा तो बोले सुनो और कुछ चीजें हैं जो कि हम यहाँ पे लिखना भूल गए हैं, तो बोले आप वो भी देख लीजिएगा और उसके बाद में पेपर में जाइएगा और वहाँ जाके एग्जाम जो है वो अपना दीजिएगा। सर ठीक है, चलिए हम ये वाला काम जो है वो भी कर लेंगे। ऐसा बेयर एक्ट जो कि ऐसे बेयर एक्ट्स, ऐसे बेयर एक्ट्स जो कि पूरे के पूरे, पूरे के पूरे, अगर मैं कंट्री के अंदर बात करूँगा, जितने भी लॉयर वगैरह भी होंगे या जितने भी सीएस भी बन चुके होंगे ना, शायद उन्होंने भी पूरा का पूरा देखा नहीं होगा सर सारे के सारे बेयर एक्ट्स। आप वो एक्सपेक्ट करें कि स्टूडेंट पढ़ लेगा छह महीने के टाइम पीरियड के अंदर और बाकी और सारी जो चीजें वो भी पढ़ लेगा, कर लेंगे sir, we will do that also, no issues at all. लेकिन सवाल यहाँ पे एक और है सर हमारा, सवाल ये है कि ये सब पढ़ने के बाद में आंसर कौन से वाला सही लेके चला जाएगा? जो मॉड्यूल में दिया हुआ था वो आंसर सही लेके चला जाएगा, पढ़ लिया मैंने सारा का सारा, या जो गाइडलाइन में दिया हुआ था वो आंसर सही लेके चला जाएगा। आपने कहा कि ऑल्टरनेटिव सही आंसर जो है वो यहाँ पे हो सकते हैं, तो सर जो ऑल्टरनेटिव सही आंसर बच्चे ने एग्जाम में लिख के आया था लेकिन वो आपके गाइडलाइन आंसर्स में दिया हुआ नहीं था, तो उस पर मार्क्स क्यों नहीं मिले? क्या ये सवाल पूछना ये हमारी गलती है?
क्या ये सवाल पूछना जो हमने यहाँ पे दिए हुए हैं कि सर हमें रीवैल्यूएशन के नाम पे रीटोटलिंग नहीं चाहिए, हमें रीचेकिंग करने का अधिकार जो है वो चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि किसी बच्चे ने आंसर अच्छे से लिखा होगा लेकिन पेपर सही चेक नहीं हुआ है, वहाँ पे दिख रहा है, गाइडलाइन आंसर से मैच कर रहा है सर, वहाँ पे दिख रहा है कि पेपर में मार्क्स प्रॉपर नहीं मिले हुए हैं, रीचेकिंग के लिए अगर हम राइट मांग रहे हैं तो क्या ये हमारी गलती है? अगर आपने कहा कि आप अपना पेपर जो है वो किसी दूसरे इंसान को नहीं दिखा सकते हैं, सोशल मीडिया पे किसी से सवाल नहीं पूछ सकते हैं, तो अगर हम ICSI से कहते हैं कि सर प्लीज हमें एक रिव्यू सिस्टम जो है वो प्रोवाइड कीजिए ताकि हम अपना पेपर किसी दूसरे के पास में नहीं ले जाके आपके पास में लेके आए, तो क्या ये पूछना हमारी गलती है? सर जिस चीज को पाने के लिए हमने ICSI को फीस पे किया है, वो मॉड्यूल, वो गाइडलाइन आंसर्स जिसमें कि मिस्टेक्स हैं, क्या ये रिक्वेस्ट करना कि सर प्लीज उनके अंदर आप करेक्शन कर दीजिए ताकि हमको ये पता रहे कि कौन सा आंसर सही होगा, कौन सा आंसर गलत होगा, क्या ये पूछना हमारी गलती है सर? हमारे आंसर्स मॉड्यूल से मैच कर रहे हैं या तो हमारे आंसर्स गाइडलाइन आंसर से मैच कर रहे हैं, उसके बावजूद हमें जो मार्क्स है वो जीरो मिले हुए हैं, ये कह के कि कहीं कहीं पे आपकी ग्रामर मिस्टेक है। सर जिनकी ग्रामर मिस्टेक नहीं है उनको भी अप्रोप्रिएट मार्क्स जो मिलने चाहिए वो नहीं मिले हुए हैं सर। तो ऐसे केस में ये पूछना कि क्या ICSI की कोई और मार्किंग स्कीम है, ये हमारी गलती है सर। सडनली जब हम आरटीआई की कॉपी मंगवा रहे हैं, सडनली जब हम सर्टिफाइड कॉपीज मांगने की बात कर रहे हैं, सडनली वहाँ पे एक पॉइंट आ जाता है डिक्लेरेशन क्लॉज कि आप अपना आंसर शीट किसी और को दिखा नहीं सकते हैं, कहीं और इसका इवैल्यूएशन करवाने का काम नहीं कर सकते हैं, और हम ये पूछ रहे हैं कि सर ये डिक्लेरेशन क्लॉज डालने का कारण क्या है, ये बता दीजिए आप हमें। क्या ये जानना या ये जानने के बारे में रिक्वेस्ट करना, क्या ये हमारी गलती है सर? हमारे पास में न्यू सिलेबस के हिसाब से प्रैक्टिस करने के लिए एमसीक्यूज नहीं है जो कि ICSI एग्जाम में पूछने वाला है, और ये पता करना, ये पूछना कि सर क्या ICSI हमें एमसीक्यूज जो है वो प्रैक्टिस के लिए प्रोवाइड कर सकता है, कि ये सर हमारी गलती है। सर दिल ना पूरा टूट गया है सर, मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ। हम लोग जितने भी फैकल्टीज है पैन इंडिया में, ऑल्दो हमें यह भी पता चला कि बोले हम किसी एकेडमी वालों को नहीं जानते, कोई बात नहीं सर, आप एकेडमी वालों को नहीं जानते पर ICSI के मेंबर्स को तो आप जानते हैं। दिन भर साल भर इतनी मेहनत करते हैं बच्चे, सुबह से लेकर शाम तक क्लासेस करते हैं, फिर रात को नाइट स्टडी करते हैं, सेल्फ स्टडी करते हैं, पेपर पे पेपर सॉल्व करते हैं, टेस्ट सीरीज पे टेस्ट सीरीज सॉल्व करते हैं, कभी सप्लीमेंट, कभी अमेंडमेंट, कभी कुछ कभी कुछ, लगे रहते हैं दिन भर। क्या वो बच्चे को यह जानने का अधिकार नहीं है कि उसके साथ में जो हुआ है वो क्यों हुआ है? क्या उसके लिए जो ICSI ने रिप्लाई करके पल्ला झाड़ लिया कि इसके लिए हम रिस्पॉन्सिबल नहीं है, ये आपकी जिम्मेदारी कि आपको ये सब चीजें पढ़ के आनी पड़ेगी, उसके बाद भी तुमको ही ये सोचना पड़ेगा कि कौन सा आंसर सही है कौन सा आंसर गलत है, क्या ये हमारी गलती है क्या सर?
रिक्वेस्ट करते हैं ICSI से please sir this is a serious problem, हम सभी लोग ये प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं और बच्चे जो है वो पूरी तरीके से हताश हो चुके हैं, उनके पास में कोई मोटिवेशन नहीं है कि दिसंबर में जाके वो अपना एग्जाम जो है वो दे सके। तो आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज इन चीजों के बारे में रिफॉर्म जो है वो लेके आइए, प्लीज हमें सॉल्यूशन जो है वो यहाँ पे दीजिए। हम यहाँ पे टाइम पास के लिए चीजें नहीं कर रहे हैं सर। बच्चों को भी अपने दिसंबर एग्जाम के लिए प्रिपरेशन करना है, लेकिन मोटिवेशन नहीं आ पा रहा है सर। स्टूडेंट अपना टाइम वेस्ट नहीं करना चाहते हैं सर, पर अगर इस तरीके के जो जवाब यहाँ पे आ रहे हैं, इस तरीके के जो रिप्लाईज यहाँ पे आ रहे हैं, उसके बाद में नहीं मोटिवेशन मिल पा रहा है कि हम कहीं भी कोई मेहनत जो है वो कर पाए। Request to all the students pan India and request to all the faculties pan India कि हम सभी लोगों को अगर इस चीज के लिए नवरात्रि के बाद में दिल्ली जाना पड़ता है, अगर ICSI के गेट के सामने खड़े होकर हमें यह सवाल पूछना पड़ता है कि प्लीज आप हमें हमारी गलती बताइए, तो हम सभी लोग एकजुट होकर वहां पे जाएंगे और ICSI से पूछेंगे कि सर प्लीज हमें बताइए कि हमारी गलती जो है वो क्या है क्या नहीं है। रिक्वेस्ट है सारे के सारे स्टूडेंट से कि इस वीडियो को हर उस बच्चे तक पहुंचा दीजिएगा जो बच्चा सीएस कर रहा है या सीएस करना चाहता है, ताकि हम अपनी बात ICSI तक पहुंचा सकें कि सर हमें सही में ये चीज यहां पे जानना है कि आखिर हमारी गलती क्या है। और साथ ही साथ भी कमेंट सेक्शन में भी ये बताइएगा कि जो पॉइंट्स यहां पे मैंने अभी बोले हैं, क्या इनमें से कोई भी पॉइंट ऐसा है जो वैलिड पॉइंट नहीं है, या हम यहां पे कोई गलत चीज है जो वो डिस्कशन यहां पे कर रहे हैं, या गलत चीज के डिमांड जो वो हम यहां पे कर रहे हैं। क्या हमारा being the student of ICSI, क्या हमारा ये अधिकार नहीं बनता जानने का कि आखिर हम जो गलतियां कर रहे हैं वो कैसे कर रहे हैं, कहां कर रहे हैं, उसको इंप्रूव कैसे किया जा सकता है? क्या ICSI का हमारे टुवर्ड्स में कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी यहां पे नहीं बनती है? क्या एक स्टेटमेंट देके ये कह के कि आपकी जिम्मेदारी है पढ़ाई करने की, आपकी जिम्मेदारी है कि ब्रह्मांड में जितना भी सिलेबस दिया हुआ होगा वो सारा का सारा आप पढ़ लो, भले ही वो आपके मॉड्यूल में नहीं दिया हुआ है, क्या इतना कर देना ये सफिशिएंट हो जाएगा सर? हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है सर, प्लीज हमें इस चीज का सॉल्यूशन चाहिए, प्लीज ये चीज का रिफॉर्म जो है वो लेके आइए, क्योंकि स्टूडेंट बहुत ज्यादा हताश हो गए। हम लोगों के पास में जवाब खत्म हो चुके हैं। बच्चा रोज पूछ रहा है कि सर कुछ हुआ क्या, कुछ हुआ क्या, फिर बच्चा बोल रहा है कि सर ये देखिए ये हमारे पास में मेल आया, अब आप बताइए हम क्या करें सर। फिर बच्चा वापस से वो आंसर शीट दिखा रहा है, वो क्वेश्चंस का आंसर दिखा रहा है कि सर मुझे नहीं समझ में आ रहा कि यहाँ पे कहां पे क्या गलती है। इवन ये सर्कुलर के हिसाब से भी हमने जो आंसर है वो प्रॉपर्ली प्रेजेंट किया है, बट हमें नहीं मिला मार्क्स।
मॉडरेशन के हिसाब से जो बच्चे को 17 मार्क्स आए हैं वो बच्चा फेल हो जाना चाहिए था, उस बच्चे के 29 मार्क्स ऐड वहां पे कर दिए गए मॉडरेशन के नाम पे और वो बच्चा पास हो जाता है। सर ये क्या है मॉडरेशन? हमें नहीं पता, हम पता कर भी नहीं पा रहे। क्या ये चीज के बारे में पूछना कि सर ये मॉडरेशन क्या होता है, कौन से बेसिस पे मॉडरेशन के मार्क्स जो वो दिए जाते हैं, इसका क्या आधार है, क्या ये पूछना भी सर गलत है? क्या ये हमारी गलती है? तो रिक्वेस्ट है सर, प्लीज इन चीजों का जवाब जो है वो आपको देना ही होगा। और सर ये जवाब लेने के लिए अगर हमें ICSI के दरवाजे तक वहां पे आना पड़ा तो हम वहां पे भी आने के लिए तैयार हैं, पर प्लीज सर हमारी जो प्रॉब्लम है उसको आप सॉल्व कर दीजिए। ये सारे के सारे स्टूडेंट्स की तरफ से, सारे के सारे टीचर्स की तरफ से पैन इंडिया हम आपसे रिक्वेस्ट यहां पे करते हैं। वंस अगेन एक्सट्रीमली सॉरी अगर कहीं पे भावनाओं में कहीं पे बह गया या कुछ और चीजें अनप्रोफेशनल चीजें अगर निकल गई होंगी, उसके लिए मैं आपसे हाथ जोड़ के माफी मांगता हूं। लेकिन sir this is a serious concern जिसके ऊपर ICSI को एक ठोस जवाब जो है वो देना होगा ताकि हम लोगों का जो विश्वास है वो ICSI पे वापस से रिस्टोर हो जाए। Thank you.